आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरह से हम लोग ब्लॉग्स को फेच करके अपने Sanity से अपने Next.js प्रोजेक्ट के अंदर दिखाएंगे। इस प्रोसेस को बहुत इजीली हम लोग करेंगे। मैं आपको दिखाऊंगा ये कितना आसान है। साउंड करता है थोड़ा सा हॉन्टिंग, आपको लगेगा कि यार ये क्या चल रहा है, कैसे Sanity कनेक्ट होगा Next.js से, बट हम लोग बनाएंगे एक नया क्लाइंट, फिर उस क्लाइंट से हम लोग ग्रॉक रन करेंगे। ग्रॉक का मतलब होता है क्वेरी लैंग्वेज जो कि Sanity के अंदर आपको आउट ऑफ द बॉक्स मिलती है। आप लोग ग्रॉक का इस्तेमाल करके अपने पसंदीदा ब्लॉग्स, अपना पसंदीदा डेटा क्वेरी करके लेकर आएंगे अपने Next.js प्रोजेक्ट के अंदर। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में और देखेंगे ये काम किस तरह से किए जाते हैं। सो, अब हम लोग इस्तेमाल करने वाले हैं ब्लॉग की टेम्पलेट को और वहाँ पर हम लोग अपने ब्लॉग्स को पॉपुलेट करेंगे। लेकिन उससे भी पहले एक दो बातें आप लोगों को बताना चाहता हूँ और वो एक दो बातें क्या है मैं बता देता हूँ मैं। सबसे पहली चीज़ तो ये कि बहुत सारे लोगों को Next.js नहीं आता है। मैंने कमेंट सेक्शन में देखा बहुत सारे लोग घबरा रहे थे, कहते हैं यार Next.js क्यों यूज़ कर रहे हो, वेनिला JavaScript यूज़ कर लो, सब लोग कर लेंगे। देखो यार, आप अपने आप को, आपको कोई चीज़ नहीं आती तो इसका मतलब ये नहीं है कि दूसरे जो है उसको यूज़ ना करें। देखो यार, Next.js इतना पावरफुल टूल है, आप लोग Next.js की मेरी Playlist एक्सेस करो, टाइम लगाओ, और मैंने दो इतने अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स बनवा रखे हैं उसमें, आप उसको अगर करोगे तो आपको पता चलेगा यार कि हाँ कुछ है यार Next.js भी। तो Next.js करो यार, आप लोग मेहनत करो थोड़ी बहुत, आपको समझ में आएगा किस तरह से आप लोग Next.js को इस्तेमाल कर सकते हो। तो ऐसा नहीं है कि Next.js दूसरों को इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। दूसरी चीज़ जो बहुत ज़्यादा आ रही है वो ये कि Sanity फ्री नहीं है। देखो यार, अगर हम लोग Sanity IO के पेज पे जाएँ, ठीक है, Sanity.io, ठीक है, मैंने इनकॉग्निटो में खोल लिया है। अगर आप इनकी प्राइसिंग पे जाएँ तो फ्री फॉर एवर में आपको इतना मिल जाता है ना कि आप लोग अगर अपने ब्लॉग को स्केल कर पाए, अपनी किसी भी प्रोजेक्ट को स्केल कर पाए, तो आप लोग मतलब फ्री में कर, करवा सकते हो उस चीज़ को। मैं आपको बताता हूँ अब, अनटिल अनलेस आपके पास एक बहुत बड़ा कोई प्रोजेक्ट ना हो, कोई बहुत बड़ी ई कॉमर्स वेबसाइट, कोई बहुत बड़ा ब्लॉग जिस पे से मिलियंस ऑफ यूज़र्स आते हैं रोज़, तब तक आप लोगों को यहाँ पर परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब आप लोगों को ये चीज़ दिख रही होगी ninety nine dollars, nine forty nine dollars है, यार ये उन लोगों के लिए है जो लोग एक्चुअल में बड़े लेवल पे काम कर रहे हैं, बड़े स्केल पे काम कर रहे हैं, ठीक है। अगर आप लोग नहीं कर रहे हो तो फ्री फॉर एवर वाला प्लान आप लोगों के लिए मोर देन इनफ है, ठीक है। और ये बात आ रही है बावजूद इसके कि यार Sanity का जो बूस्टेड प्लान है वो मैंने आप लोगों को दिलवा रखा है। तो आप लोग अगर Sanity dot I O dot slash CodeWithHarry पर लिमिटेड टाइम के लिए है ये, मुझे नहीं पता कब तक के लिए है, आप लोग इसको कॉपी करके जो है अगर पेस्ट करोगे, अपना प्रोजेक्ट बनाओगे तो आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो, तो आपको पे करने की भी ज़रूरत नहीं है for a good amount of time, ठीक है। जब तक आपकी ऐप इतनी बड़ी स्केल ना हो जाए कि यार आप लोग कुछ एक्चुअल मनी उस प्रोजेक्ट से कमा रहे हो, तो टेंशन मत लो यार इस चीज़ की कि Sanity फ्री है कि नहीं है। एक लेवल पर अगर मान लो आप चार पाँच छः आठ लाख रुपए कमा रहे हो पर मंथ Sanity का यूज़ करके, तो यार नाइन्टी नाइन डॉलर दे देना Sanity को भी, क्या जाता है, समझ रहे हो मेरी बात को। तो coming back to the discussion, हम लोग क्या करेंगे कि अपनी Next.js ऐप को खोलेंगे और हमारी जो Next.js ऐप है वो यहाँ पर है, दोबारा से स्टार्ट कर लेता हूँ ताकि लिंक मिल जाए और मैं कंट्रोल क्लिक कर लूँ। तो ये हमारी नेक्स्ट जे एस ऐप है और यहाँ पर काफ़ी बढ़िया हम लोगों ने देखा कि सब कुछ चल रहा था, ठीक है। एक चीज़ जो नहीं चल रही है वो ये है कि अबाउट पर क्लिक करके नीचे नहीं आ रहा है, सर्विसेज पर क्लिक करके नीचे नहीं आ रहा है, वो हम करा लेंगे, ठीक है। लेकिन अगर हम लोग ब्लॉग पे जाएँ और यहाँ पर देखें तो जो ब्लॉग पोस्ट है वो अभी हमारे बैकएंड से नहीं आ रहे हैं, ठीक है। इससे पहले कि ये ब्लॉग पोस्ट हमारे बैकएंड से आए, मैं चाहता हूँ कि इन टॉपिक्स के कुछ ब्लॉग पोस्ट मैं ऐड करूँ, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं ब्लॉग में जाऊँ, मैं डेस्क पे जाऊँगा, यहाँ पर ब्लॉग पे जाऊँगा और यहाँ पर कोई भी एक ब्लॉग पोस्ट खोलूँगा और इसके अंदर आप लोग देखना कि आएगा लिखकर टाइटल, कंटेंट, मेटा डिस्क्रिप्शन, ये। अच्छा, एक चीज़ जो मैंने मिस कर दी वो था स्लग, ठीक है। स्लग मैंने मिस कर दिया, तो यार स्लग भी ऐड कर लेते हैं, ठीक है। तो मैं स्लग को ऐड करने के लिए जाऊँगा अपने, सबसे पहले एक नई टैब खोलूँगा, Sanity dot I O slug लिखूँगा, ठीक है। Sanity का जो स्लग है वो मुझे चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर अगर मैं आप लोग को नीचे दिखाऊं तो ये मैं अंधाधुन कॉपी कर रहा हूँ, अभी देखूंगा नीचे चलेगा, देखा जाएगा, ठीक है, बट चल जाना चाहिए, ठीक है। मैं यहाँ पर आऊँगा और अभी तक मैंने पढ़ा भी नहीं है जो मैंने कॉपी किया, यही ब्यूटी है Sanity की। अब आप लोग कहोगे यार पढ़ा क्यों नहीं, यही ब्यूटी है यार Sanity की। आप देखो यहाँ पर फील्ड्स में मैं टाइटल के बाद स्लग ऐड कर दूंगा, ठीक है। तो मैंने इसका नाम रख दिया स्लग, कॉमा लगा देता हूँ यहाँ पर, और नेम स्लग है, टाइप स्लग है, ऑप्शंस में सोर्स टाइटल है, सोर्स मतलब टाइटल से स्लग जनरेट करेगा। और इसके बाद इसने ऑलरेडी, अ, सब कुछ जो है यहाँ पर खुद से कर दिया, ठीक है। अभी ज़रा रिलोड करके देखता हूँ, देखता हूँ यहाँ पर स्लग आया कि नहीं, ठीक है। रिलोड किया मैंने, slug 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 आना चाहिए, लोडिंग डॉक्यूमेंट, और स्लग आ गया। अगर मैं जनरेट पर क्लिक करूँगा तो देखो इसने इस टाइटल से स्लग जनरेट कर दिया, ठीक है। खुद ब खुद करता है भाई ये सब काम, खुद ब खुद करता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर JavaScript ट्यूटोरियल 2 करूँगा और यहाँ पर ये कह रहा है इनवैलिड प्रॉपर्टी वैल्यू, तो यार इसको रीसेट वैल्यू कर देता हूँ मैं, ठीक है। और स्लग को जनरेट कर देता हूँ, JavaScript ट्यूटोरियल 2 आ गया, ठीक है। फिर ब्लॉग 2 यहाँ पर आप लोग देखो। अच्छा एक चीज़ आप लोगों को दिखाता हूँ, अगर मान लो मैं इसको JavaScript ट्यूटोरियल कर दूँ और अब जनरेट करूँ तो आप देखो यहाँ पर एक एरर आ गया, slug is already in use, तो आपको इसको चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। समझ रहे हो आप लोग, समझ रहे हो। तो ऑलरेडी अगर यूज्ड है आपका स्लग तो आप जनरेट नहीं कर सकते, स्लगिफाई नहीं कर सकते, क्योंकि सेम स्लग के दो ब्लॉक्स नहीं हो सकते, ठीक है। स्लग यूनिक होता है। तो यहाँ पर हमने स्लग भी ऐड कर दिया, बढ़िया। अब मुझे क्या करना है कि ये जो तीन हमारे फीचर्ड या, या, या फिर कह सकते हैं लेटेस्ट ब्लॉग पोस्ट है वो यहाँ पर आ जाए, ठीक है। और ये तीन ही है अभी हमारे पास, तो ये तीनों ब्लॉग पोस्ट मैं यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ, ठीक है। तो हम यहाँ पर सिंपली क्या करेंगे कि अपने ब्लॉग पोस्ट को दिखाएंगे और यहाँ पर मैं सिंपली क्या करूँगा, आऊँगा अपने नेक्स्ट जे एस में। तो मैं फ्रंट एंड पर आता हूँ, बैक एंड को बंद करके फ्रंट एंड पर आता हूँ, अपने इंडेक्स डॉट जे एस पर आता हूँ और इंडेक्स डॉट जे एस में आकर कहाँ ये शो हो रहे हैं ये देखता हूँ। हम्म, कहाँ हो तुम, कहाँ हो तुम, आ, हाँ ये check out my latest post, ये रहा, ठीक है। तो ये एक डिव है, इसके अंदर I guess post है, A H R F is equal to slash post और ये डिव है, ठीक है। ये एक डिव है, ये दूसरा डिव है। आ, मैं बस समझने की कोशिश कर रहा हूँ इसको।
कि ये एक पोस्ट है क्या, हाँ ये एक पोस्ट है, ये दूसरा पोस्ट है, ये तीसरा पोस्ट है, बढ़िया। तो मुझे यहाँ पर सिंपली करना क्या है, एक JavaScript लिखनी है और JavaScript के अंदर मुझे लिखना है post dot map. Wow, GitHub Copilot ने पूरा लिख दिया, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, ये तो मेरी नौकरी लेके ही मानेगा, ठीक है। तो पोस्ट डॉट मैप मैंने यहाँ पर लिख दिया आइटम, इसको आइटम लिखूंगा मैं, और यहाँ पर मैं लिखूंगा रिटर्न, ठीक है, रिटर्न करूँगा क्या, रिटर्न करूँगा ये चीज़, ठीक है। अब इन दोनों को मैं हटा दूंगा, ठीक है, कमेंट आउट कर दूंगा, और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, रिटर्न को इस तरह से लिखूँगा, और यहाँ पर आप लोग देखना कि post dot map, I think blogs है ऊपर, हाँ ब्लॉग्स डॉट मैप। देखता हूँ कि कोई एरर वगैरह तो नहीं आया, नहीं कोई एरर वगैरह नहीं आया अभी तक, जो कि एक बहुत अच्छी खबर है मेरे लिए। अब देखो यहाँ पर ये दो बार दिखा रहा है, ठीक है, दो बार दिखा रहा है, तीन बार क्यों नहीं दिखा रहा है, दो ही ब्लॉग हैं क्या यार, तीन थे ब्लॉग, ऐसा क्या, क्या मजाक चल रहा है ये। लोडिंग डॉक्यूमेंट, कंसोल लॉग करके देखते हैं यार कितने ब्लॉग्स थे। नीचे आऊँगा गेट सर्वर साइड प्रॉप्स पे, कंसोल डॉट लॉग ब्लॉग्स, ठीक है, और अभी रिलोड करते हैं इसको, देखते हैं कितने थे। ब्लॉग्स डॉट लेंथ करता हूँ मैं, इसको क्यों रिलोड कर रहा हूँ, मुझे इसको रिलोड करना चाहिए। तो यार यहाँ पर तो तीन लिख कर आ रहा है, विच इज़ फाइन. अभी कह रहा है कि यूनिक की प्रॉप होना चाहिए, तो हम लोग क्या करेंगे, जहाँ पर हमने ऊपर मैप लिखा हुआ है ना, वहाँ पर हम लोग सिंपली क्या करेंगे कि की इज़ इक्वल टू डालेंगे यहाँ पर, अरे भाई हटो, की इज़ इक्वल टू, की इज़ इक्वल टू लिख दूंगा मैं आइटम डॉट स्लग, ठीक है, और यहाँ पर मैं लिखूंगा आइटम डॉट टाइटल, ठीक है, और यहाँ पर लिखूंगा, कहाँ पर लिखूंगा आइटम डॉट टाइटल, यहाँ पर लिखूंगा कहीं पर, ये रहा, यहाँ पे टाइटल है, ठीक है, यहाँ पर लिख दिया आइटम डॉट टाइटल और यहाँ पर लिख दिया item dot meta D E S C. इससे क्या होगा, जो मेटा डिस्क्रिप्शन है वो आ जाएगा, ठीक है। तो मैं अगर आप लोगों को अभी दिखाऊं, एक ही सा मजाक है रे बबुआ, can't read properties of undefined, ये मजाक पसंद नहीं आया रहा हमका। इसको रिलोड करूँगा और यहाँ पर टाइटल लिख कर आ रहा है, लेकिन ये अनडिफाइंड क्यों बता रहा है यार, मुझे ये चीज़ देखनी पड़ेगी यार। ये अनडिफाइंड बता रहा है, शायद इस वाले को अनडिफाइंड बता रहा है ये। Title undefined, meta D S C I guess undefined है। अगर मैं यहाँ पर कुछ लिख देता हूँ, मान लो दिस टाइटल है हमारे पास, स्लग है हमारे पास, कंटेंट अगर एम टी भी है तो भी कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। तो मुझे समझ नहीं आ रहा है यहाँ पर चल क्या रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर any console logs will be displayed in the terminal window. यार ये क्या चल रहा है, ये एरर किस चीज़ का आ रहा है, देखना पड़ेगा यार, देखना पड़ेगा, देखना पड़ेगा। तो यहाँ पर लिख कर आ रहा है अनकॉटेड इवैल, इंटरनल सर्वर एरर आ गया, देखते हैं जाकर यहाँ पर कि क्या एरर आया है। तो अगर मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखाऊँ तो ये कह रहा है can not read properties of undefined reading title. तो आइटम कह रहा है ये अनडिफाइंड है। आइटम अनडिफाइंड क्यों है यार, हमने तो डॉट मैप करके आइटम को निकाला है, तो आइटम इज़ अनडिफाइंड। अब यहाँ पर अगर हम Sanity में देखें तो कह रहा है unknown fields found which are not present in the schema. तो यार थोड़ा सा इसको क्लीन अप करूँगा, इसको पब्लिश करूँगा, इसको भी देखता हूँ एक बार, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है, और इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। ये देखो एक दिक्कत थी, वो मैंने Sanity के एंड से ठीक कर दी, और यहाँ पर इस वाले ब्लॉग में तो कोई दिक्कत नहीं है। अब देखते हैं यार ज़रा इसको अनकमेंट करके, ठीक है, इसको अनकमेंट करके अब देखते हैं क्या चल रहा है यहाँ पर। और इसको रीलोड करेंगे और ये कह रहा है कि can not read properties of undefined reading title.
A few moments later.
और यार यहाँ पर दिक्कत क्या आ रही है वो मुझे दिख गई है, और गिटहब कोपायलट की ना पिटाई लगने वाली है अब सही में। गिटहब कोपायलट अगर तुम सुन रहे हो तो तुम्हारी पिटाई लगेगी अब, ठीक है ना। तुमने यहाँ पर ब्रैकेट लगवा दिया है जिसकी वजह से इतना टाइम ख़राब हुआ, ठीक है। अब ये चल जाएगा, मुझे भी नहीं दिखा यार ब्रैकेट सच्ची में यार, मैं भी ना यार क्या यार, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखो अभी हमारे तीन ब्लॉक्स यहाँ पर आ जाएंगे, देखो तीनों ब्लॉक्स हमारे यहाँ पर आ चुके हैं। अब इनकी जो इमेज है ना उसको मुझे थोड़ा सा यहाँ पर Sanity से उठाना पड़ेगा, ठीक है। तो Sanity से उठाने के लिए मुझे यहाँ पर लाना पड़ेगा इमेज यूआरएल को, जो कि मैं आप लोग को बता देता हूँ कैसे करना है। इमेज यूआरएल Sanity, ठीक है। तो ये इमेज यूआरएल बिल्डर के कुछ एग्जाम्पल्स भी दिए हुए हैं, देखो यहाँ पर Sanity के, ठीक है। तो आपको सिंपली क्या करना है, यार्न ऐड ये करना है, ठीक है, यार्न ऐड ये करना है, और कहाँ पर करना है, Sanity वाले एंड में करना है, ठीक है। यहाँ करना है, यहाँ करना है, बैक एंड में, फ्रंट एंड में नहीं, बैक एंड में। यार्न ऐड करके ये किया मैंने, और उसके बाद यार्न ऐड ये कर दिया, बहुत बढ़िया। अब ये ऐड हो रहा है, ठीक है। जितनी देर में ये ऐड हो रहा है तब तक हम और चीज़ें करते हैं कैसे करना है। अब ये यहाँ पर मुझे सिंपली जो है इसको इंपोर्ट करना है, ठीक है। और फाइनली ये एक फंक्शन बनाना है, बिल्डर डॉट इमेज सोर्स कर देना है बस, ठीक है। तो मैं इसको कॉपी करूँगा और यहाँ पर ऊपर इसको इंपोर्ट कर लूँगा, ठीक है। यहाँ नहीं यार, यहाँ पर, यहाँ पर करूँगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर लिख दिया const builder is equal to image builder, ये कुछ इस तरह से मैं यहाँ कर दूंगा। और मैं यहाँ पर फिर जहाँ भी मुझे चाहिए होगी इमेज, तो मैं यहाँ कर दूंगा बिल्डर डॉट, मैं यहाँ पर एक चीज़ करके दिखाता हूँ आप लोगों को, console dot log blog zero dot image, ठीक है। और मैं क्या करूँगा, बिल्डर डॉट इमेज ये कर दूंगा, ठीक है, कुछ इस तरह से बिल्डर डॉट इमेज ये कर दिया मैंने, I hope कि कोई एरर ना आए, मुझे कंसोल में एक यूआरएल दिखे जिसको मैं यूज़ करके, अच्छा मैंने अभी तक चलाया नहीं है अपना फ्रंट एंड। फ्रंट एंड चालू करो, बैक एंड भी चालू करो, रीलोड करो। My configured Sanity client is not defined. तो यहाँ पर मुझे अपना Sanity क्लाइंट इसको पास करना पड़ेगा। तो मैं काम करता हूँ, जो मेरा Sanity क्लाइंट है वो नीचे से लेकर आता हूँ, ठीक है। तो जो मेरा Sanity क्लाइंट है वो यहाँ से मैं लेकर आऊँगा और ऊपर पेस्ट करूँगा यहाँ पर, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा client is equal to this, और यहाँ पर मैं इस तरह से लिखूँगा और यहाँ पर मैं लिखूँगा क्लाइंट, ठीक है, image U R L builder client, और यहाँ पर इमेज यूआरएल बिल्डर है, सब कुछ है, ठीक है, ब्लॉग ज़ीरो डॉट इमेज है। अब चलते हैं डॉक्यूमेंटेशन में और देखते हैं इन्होंने किस तरह से यूआरएल को बनाया है। तो ये रिटर्न कर रहे हैं बिल्डर डॉट इमेज सोर्स, ठीक है, बिल्डर डॉट इमेज सोर्स। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा बिल्डर डॉट इमेज और हमारा जो सोर्स होने वाला है वो होने वाला है डॉट ब्लॉग इमेज, ठीक है। अब यहाँ पर ये जब इसको इस्तेमाल कर रहे हैं तो इन्होंने किया है डॉट वेट दो सौ डॉट यू आर एल, ठीक है। तो मैं देखता हूँ कि यार मुझे डॉट वेट दो सौ डॉट यू आर एल करके मिलता भी है ब्लॉग इमेज की नहीं, शायद मेरा पहले ब्लॉग का इमेज अनडिफाइंड है इसलिए मैं फर्स्ट और सेकंड का ले लूँगा, सेव करूँगा, रीलोड करूँगा। क्या कह रहा है, can not read properties of undefined width. ओ मुझे यहाँ पर ब्रैकेट बंद करना चाहिए। ये सिंटेक्स है, अगर आप इसको क्लोजली देखो तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पर इन्होंने पहले इस इमेज को बंद किया, फिर डॉट विड्थ करके यूआरएल किया है, ठीक है। लेकिन सवाल ये है कि क्या ये चीज़ सॉल्व करेगी? हाँ, ठीक है। तो ये मुझे यूआरएल देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो सिंपली हम लोग क्या करेंगे, ये मैं हटाऊंगा अभी यहाँ से, इनफैक्ट इसको कॉपी करूँगा और ब्लॉग ज़ीरो को यहाँ पर आइटम कर दूंगा मैं। एक्चुअली मैं क्या कर रहा हूँ, ये कॉपी करके नीचे ले जाने की तैयारियाँ कर रहा हूँ, ठीक है। मैं नीचे आऊँगा और जहाँ पर मेरा मैप था वहाँ पर इसको डाल दूँगा, ये हटाता हूँ। मेरी जो इमेज है वो यहाँ पर है, तो मैं यूआरएल के अंदर क्या डालूँगा, यूआरएल के अंदर मैं डालूँगा, मैं सबसे पहले तो इसको बैकटिक बनाता हूँ, इसको बैकटिक बनाता हूँ ताकि मैं इसके अंदर वेरिएबल इस्तेमाल कर पाऊँ। अब ये जो चीज़ है, जो यूआरएल है, इसके अंदर मैं एक वेरिएबल बनाऊंगा और यहाँ पर मैं डाल दूंगा builder dot image this this और दिस, ठीक है। रीलोड करूँगा। बाय द वे ये एरर क्यों आ रहा है? Encounter two children with the same key, index dot J S thirty three.
लाइन नंबर थर्टी थ्री पे मुझे नहीं लगता कुछ है ऐसा। Thirty one, thirty two, thirty three, ये एरर क्यों आ रहा है यार? Maintain their identities across updates, no unique key. हम यहाँ पर होम के अंदर, माई ऐप के अंदर, ऐप कंटेनर रूट कहाँ पर हो रहा है ये पता नहीं यार कहाँ हो रहा है। इसको रिलोड करते हैं। अब देखो ये नल में एक एरर आ गया, ठीक है, यहाँ पर एक एरर आ गया, यहाँ पे दो इमेजेस जो है मुझे नहीं देखने को मिल रही है। अब देखो यहाँ पर जो ब्लॉग इमेज है वो आ गई, ठीक है, JavaScript ट्यूटोरियल में आ गई ब्लॉग इमेज, यहाँ और यहाँ नहीं आई लेकिन, ठीक है। तो यार जो पुराना यूआरएल था ना, मैं चाह, चाह रहा था कि अगर ये नल हो, अगर ये नल हो तो पुराना वाला यूआरएल मुझे मिल जाए, ठीक है। तो यहाँ पर मैप मैप मैप, ठीक है, आइटम डॉट स्लग एंड नहीं, ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं था यूआरएल। ये अगर ये पूरा नल हो तो क्या करो, तो जो पुराना वाला हमारा यूआरएल है वो दिखा दो, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, इसे कॉपी करके यहाँ सर्च करता हूँ हमारी टेम्पलेट में, और ये था यूआरएल एसेट्स, और मैं यहाँ पर डाल दूँगा ये वाला यूआरएल, ठीक है। समझ रहे हो ना आप लोग मैं क्या कर रहा हूँ? मैंने सिंपली क्या किया कि अगर ये अवेलेबल नहीं है यूआरएल तो ये वाला दिखा दो, तो कम से कम ये यहाँ पर यूआरएल आ गया, ठीक है, तो अच्छा लग रहा है। और इसका जो एच आर एफ है इसको मैं करूँगा, ये जो ए टैग है इसको मैं लिंक करूँगा सबसे पहले तो, ठीक है। नेक्स्ट जे एस का जो लिंक होता है वो यूज़ करूँगा। क्या क्लोजिंग टैग भी लिंक हुआ? नहीं हुआ, ठीक है। और link H R F is equal to slash post नहीं करूँगा, मैं लिखूँगा स्लैश ब्लॉग स्लैश और यहाँ पर आ जाएगा स्लग, ठीक है। और मैं यहाँ पर लिख दूँगा plus slug plus item dot slug. यहाँ एक काम करते हैं, इसको JavaScript बनाते हैं और यहाँ लिखते हैं आइटम डॉट स्लग, ठीक है। अभी इसको रिलोड करूँगा तो ये कह रहा है link dot define, no problems. चल गिटहब कोपायलट दिखा अपनी शक्ति, थैंक यू. रिलोड। अरे ये क्या हुआ यार, ये कैसा मजा आ गया, ये पसंद नहीं है यार। ये क्या कह रहा है, link were pass to link, multiple children were pass to link with href of this but only one child is supported. What is this, what is this, what is this? Link के अंदर कह रहा है बस एक चाइल्ड होना चाहिए, तुमने इतने सारे बच्चे दे दिए
क्या बोला तूने?
लिंक के अंदर,
मैं तो कुछ और ही समझ रहा था।
गलत बात है कह रहा है। कोई बात नहीं, मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर एक डिव लगा दूँगा और ये यहाँ पर जहाँ लिंक बंद हो रहा है वहाँ पर कुछ ऐसे कर दूँगा, बढ़िया, बहुत बढ़िया। अच्छा एक चीज़ और थी, जो स्लग है ना वो एक ऑब्जेक्ट है, तो मैंने कंसोल डॉट लॉग स्लग कहीं पर किया होगा, कहाँ किया था, शायद स्लग डॉट करंट करके कुछ था यार, कैसे, हाँ डॉट करंट, ठीक है, स्लग डॉट करंट। तो जहाँ पर मेरा स्लग है ना वहाँ पर मुझे स्लग डॉट करंट करना होगा, item dot slug dot current. अब आ जाएगा देखना। तो यहाँ पर अगर मैं नीचे आऊँ तो आप लोग को देखने को मिलेगा यहाँ पर कि जो स्लग वाला पेज है उस पर आ रहा है। लेकिन एक चीज़ मुझे यहाँ पर जो खटक रही है वो ये है कि इस पर होवर करने पर कर्सर पॉइंटर नहीं हो रहा है, तो मैं यहाँ पर कर्सर पॉइंटर क्लास लगा दूंगा ताकि मैं जब अपना पॉइंटर यहाँ पर लेकर जाऊँ तो कर्सर पॉइंटर क्यों नहीं चल रहा है भाई, ये क्या चल रहा है रीड मोर में कर्सर पॉइंटर क्यों नहीं चल रहा है, ये कैसा मजाक है। कंट्रोल एक्स करो, मैप, मैं यहाँ पर कम से कम रीड मोर में तो कर्सर पॉइंटर देखना ही चाहूँगा यार। हाँ अब सही है, अब सही है, अब बढ़िया है, अब बढ़िया, अब आ रहा है मज़ा। अब रीड मोर पर क्लिक करो तो सीधे ब्लॉग लोड होना चाहिए, ठीक है। तो आने वाले वीडियोस में हम लोग क्या करेंगे, रीड मोर पर कोई भी क्लिक करे तो ब्लॉग को लोड करेंगे। और ये क्यों आ रहा है यार, आ, हाँ इसमें भी मुझे डॉट करंट करना पड़ेगा, तब ठीक हो जाएगा ये भी, ठीक है। तो बढ़िया यार, आई होप कि आप लोग को मज़ा आ रहा है। सारे एरर्स हमारे जा चुके हैं, कंसोल डॉट लॉग थैंक्स मैंने लिखा हुआ है। तो आई होप कि आप लोग को यार मज़ा आ रहा है, ठीक है। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.